दिवाली हो या कोई भी फेस्टिवल हो, घर में मिठाई तो बनता ही है। तो आज मैं लेकर आई हूँ चार तरीके की barfi की रेसिपी। बहुत ही लाजवाब ये रेसिपीज़ हैं और बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से मैंने इसे बनाया है। बस घर में पड़ी हुई चीज़ों से ये हलवाई जैसी barfi आप घर पर बना सकते हैं। कौन सी वाली barfi आपको ज़्यादा पसंद आई, लास्ट में वीडियो देखने के बाद आप comment करके बताइएगा ज़रूर। तो आइए बनाते हैं इसे।
आज की रेसिपी इतनी अच्छी है कि वीडियो देखने के बाद आप इसे बिना बनाए नहीं रह सकते। इसका स्वाद, इसका टेक्सचर इतना ज़्यादा लाजवाब है कि आप इसके स्वाद के दीवाने हो जाएंगे। ये है Danedar barfi, जो कि मार्केट से तो आप बड़ी आसानी से ख़रीद कर खा लेते हैं, लेकिन आप ये नहीं सोचते कि आप इसे घर पर कितनी आसानी से बना सकते हैं, वो भी सिर्फ तीन चीज़ों से। घर में ही पड़ी हुई चीज़ों से हम बनाएंगे, कुछ भी एक्स्ट्रा हम इसमें नहीं डालेंगे, लेकिन ये जो barfi है एकदम लाजवाब Danedar ब्राउन कलर की बनकर तैयार होगी।
तो आइए बनाते हैं इस Danedar barfi की रेसिपी को।
Danedar barfi की रेसिपी को बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ एक लीटर फुल क्रीम दूध। दूध आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल करें। इसको बनाने के लिए मैं नॉन स्टिकी पैन इस्तेमाल कर रही हूँ, आप यही इस्तेमाल करें। अगर एल्युमिनियम या स्टील का बर्तन इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें चिपकने का डर ज़्यादा रहता है और बनाने में भी दिक्कत होती है। तो लगातार इसे हमने पकाते रहना है हाई फ्लेम पर, या बीच-बीच में गैस का फ्लेम जो है वो कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। अभी इसे पकाते हुए करीब पाँच से सात मिनट हो चुका है। इसको मैंने शिफ्ट कर दिया है दूसरी तरफ और एक और पैन रख लिया है और इसमें मैंने डाल दिया है दो से तीन चम्मच चीनी। एक लीटर दूध में मैं दो से तीन चम्मच चीनी ही इस्तेमाल कर रही हूँ। ये जो मिठाई है ना, हल्की मीठी ही अच्छी लगती है, लेकिन अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो एक दो चम्मच चीनी और बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर पानी स्प्रिंकल कर दें। अब क्या करना है, ये जो चीनी है ना उसको कैरामलाइज करना है, यानी कि इसका जो कलर है वो चेंज करना है, जब तक कि ये एकदम ब्राउन कलर का नहीं हो जाता है। बीच-बीच में आप दूध का पैन भी चलाते रहें और इस पैन को यानी चीनी वाले पैन को भी आप थोड़ा घुमाते रहें, क्योंकि होता क्या है, जो गैस का फ्लेम है ना, कई बार एक तरफ से ज़्यादा लगता है, एक तरफ से कम लगता है, तो पैन को इस तरीके से आप घुमाते रहें। जब ये पूरी तरीके से ब्राउन कलर का हो जाएगा और चीनी एकदम अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगी, तब इसे हम, अ, गैस से हटा लेंगे। और वापस से इसी पैन को मैंने रख लिया है। देखिए अभी मैंने गैस का फ्लेम जो है वो हाई पर रखा है। हाई पर इसको रखते हुए और लगातार चलाते हुए इस चाशनी को हमने एकदम गरम-गरम इसमें डालना है। ऐसा करने से होगा क्या, ये जो, अ, barfi है ना एकदम दानेदार बनकर तैयार होगा। यही वो तरीका है जो इसको दानेदार बनाने में हेल्प करता है। तो बस लगातार चलाते रहें और इस चाशनी को इसमें डालते रहें। जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं ना, उसी तरीके से आप करें अगर आप पहली बार बना रहे हैं।
और इसे आपने बड़ी सावधानी से करना है, इसमें जल्दबाजी नहीं करें। अब गैस का फ्लेम हाई पर करें और इसे लगातार चलाते हुए हमने पकाना है जब तक कि ये एकदम गाढ़ा नहीं हो जाता है। देखिए इसे पकाते हुए 10-12 मिनट हो चुका है। मैं इसे हाई फ्लेम पर ही पकाई हूँ और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। जब ये इस तरीके से दिखने लगे ना, तब इसमें डालेंगे 1 से 2 चम्मच देसी घी। देसी घी डालने से क्या है कि इसमें अच्छी सी बाइंडिंग आ जाएगी और इसका जो स्वाद है वो भी एकदम लाजवाब आएगा। तो बस देसी घी डालने के बाद भी इसे हमने पकाना है करीब 3 से 4 मिनट हाई फ्लेम पर। तो बस ये ध्यान रखें कि इसे लगातार चलाते रहें। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, लेकिन अगर आप एक एक चीज़ को फॉलो करते हैं ना तो एकदम परफेक्ट ये बनकर तैयार होगा। इसी बीच एक ट्रे या प्लेट तैयार कर लें, इसके ऊपर हल्का सा घी लगा लें जिसमें कि barfi जमाना है। बस हाई फ्लेम पर रखते हुए इसे हमने पकाना है करीब 3 से 4 मिनट तक। जब तक कि ये एकदम जमने की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता है ना, तब तक इसे हम पकाते रहेंगे। जैसे कि हम खोआ या मावा बनाते हैं ना, उस तरीके का हमने इसे करना है। देखिए घी डालने के बाद इसकी बहुत अच्छे से भुनाई होती है, जो कि इसके स्वाद को भी बढ़ाती है और इसका जो दानेदारपन है ना उसको भी बढ़ाती है। तो बस ये अच्छे से पक गया है, इसका आप टेक्सचर देख रहे हैं ना, ऐसा ही लाना है आपने। बस जब इस तरीके से दिखने लगे तो इसे हम ट्रे में या प्लेट में पलट देंगे और अच्छे से बराबर कर लेंगे। आप इसे किचन काउंटर पे ही रहने दें। अगर इसका आपको दानेदार टेक्सचर चाहिए, इसका जो स्वाद है एकदम मार्केट वाला चाहिए, तो आप इसे ऐसे ही 3 से 4 घंटे के लिए छोड़ दें। आप चाहें तो फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन फ्रिज में रखने से क्या है ना, इसका जो आपको स्वाद लेना है ना एकदम ओरिजिनल, वो नहीं मिल पाएगा। इसलिए इसे आप बाहर ही रख दें और जब 3 से 4 घंटे हो जाएं और ये अच्छे से सेट हो जाए तब इसे हम आ, कट करेंगे और डीमोल्ड करेंगे। बस आपको मैं कट करके दिखाती हूँ। आपको वीडियो में देख के अंदाज़ा लग रहा होगा कि कितना अच्छा एकदम परफेक्ट ये barfi बनकर तैयार हुआ है। ये आपकी चॉइस है कि आप इसे छोटा या बड़ा कैसा कट करना चाहते हैं। जैसा कि मैंने बताया, ठंडा होने के बाद आप इसका पेड़ा भी तैयार कर सकते हैं। मैं आपको पास से इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। एकदम दानेदार सॉफ्ट barfi बनकर तैयार हुआ है। इसे बना कर ना आप 10 से 15 दिन आराम से फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। देखिए कितना अच्छा दानेदार बना है ना। तो ऐसे ही बनाएं और बनाने के बाद फीडबैक देकर बताएं ज़रूर कि ये रेसिपी जब आपने बनाई तो कैसी बनी। तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी।
सिर्फ 10 मिनट में ये Pista barfi बनकर तैयार हो जाता है। जी हाँ, बिल्कुल भी समय नहीं लगता है और इसमें हमें कोई मावा या खोआ की ज़रूरत नहीं है। ये Pista barfi इतनी सिंपल है कि अगर आपने अभी तक कोई मिठाई नहीं बनाई है ना, तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। 10 मिनट में ये मिठाई आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आइए बनाते हैं इसे। इसे बनाने के लिए एक हैवी तले का बर्तन लें। मैं आज ये एल्युमिनियम का कढ़ाई इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप नॉन स्टिकी पैन इस्तेमाल करें तो बहुत अच्छा। इसमें दो चम्मच देसी घी डाल दें और एक कप दूध डाल दें। इसी के साथ आधा कप चीनी डाल दें। ये जो मेजरिंग कप है ना दूध का, कोई परफेक्ट मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है। आप चाय के कप से भी एक कप दूध या सवा कप दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप मिल्क पाउडर। ये जो मेजरिंग कप है ना, ये 250 एम एल का है। अच्छे से मिक्स कर लें एक बार। उसके बाद आधा कप मिल्क पाउडर और डाल दें। मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसलिए डाली हूँ ताकि इसमें लम्स ना बने। तो अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। गैस का फ्लेम आप अपने आराम के हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अगर नॉन स्टिकी पैन है ना, तब तो आप हाई फ्लेम पर भी इसे बना सकते हैं। अब इसमें एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन थर्ड कप ये, अ, कोकोनट पाउडर, जो कि मार्केट में ना आसानी से मिल जाता है। इससे जो barfi है ना, एक तो अच्छा बनता है, उसका टेक्सचर बहुत अच्छा आ जाता है और इसको सूखने में मदद करता है। मिक्स करने के बाद ना इसमें दो से तीन चम्मच देसी घी और डाल दें। देसी घी डालने से क्या है, इसमें बहुत अच्छा सा साइन रहता है और इससे जो स्मेल है ना barfi का, वो भी बहुत अच्छा रहता है। क्योंकि देखिए इसमें हमने मावा या खोआ का इस्तेमाल तो किया नहीं है, इसलिए देसी घी का इस्तेमाल आप ज़रूर करें। अच्छे से मिक्स करते रहें। ये ध्यान रखना है कि इसे बहुत ज़्यादा सूखा नहीं करना है। इस स्टेज पर आने पर ना गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे कम से कम चार पाँच मिनट आप इसी तरीके से चलाते रहें। आप चाहें तो ये काम पंखे के नीचे रखकर भी कर सकते हैं। इससे क्या है, ये बहुत ही अच्छे से सूख भी जाएगा और इसको आप बहुत अच्छा चिकना भी कर सकते हैं। barfi जमाने के लिए ना मैंने पहले से ही एक प्लेट में देसी घी लगाकर ग्रीस कर लिया है। उसमें क्या है, ये जो मिक्सचर है ना उसको हम पलट देंगे। देखिए ये जो रेसिपी है ना बहुत ही सिंपल है और इसे आप कभी भी बना सकते हैं। इवन कोई आने वाला भी हो ना तो भी आप ये रेसिपी बना सकते हैं, जिसमें कि समय नहीं लगता है। बस अच्छे से इसे फैला देंगे।
और इस barfi को बनाकर आप कम से कम हफ्ता दिन तो आराम से फ्रिज में रखकर इंजॉय कर सकते हैं। अब इसके ऊपर चूँकि ये Pista barfi है तो मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ कटा हुआ पिस्ता। इसको मैंने एकदम बारीक कर लिया है। अच्छे से इसे भी दबा दें। और इसे सेट करने के लिए ना आप चाहें तो ऐसे ही किचन काउंटर पर छोड़ दें दो से तीन घंटे के लिए, अच्छे से सेट हो जाएगा। अगर बहुत जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रख कर सेट कर सकते हैं। तो मैं तो अभी ऐसे ही रख दी थी इसको, अभी सिर्फ पंद्रह बीस मिनट ही हुआ है इसको रखे हुए। मैं आपको बस फटाफट से दिखा देती हूँ कि इसका जो टेक्सचर है कितना अच्छा आया है। और जिस तरीके से मैंने बताया है ना, बहुत ज़्यादा आपने सूखा नहीं करना है barfi का मिक्सचर बनाते समय। तो देखिए कितना अच्छा ये सॉफ्ट barfi बनकर तैयार हो चुका है। कोई इसमें मावा या खोआ नहीं लगा है, ना ही हमने देर तक दूध को गाढ़ा किया है। बस फटाफट से ये barfi बनकर तैयार हो चुका है। आज मैं बना रही हूँ मूंग दाल की barfi. ये दानेदार मूंग दाल की barfi बनाने में जितनी आसान है, खाने में यकीन मानिए बेहद लाजवाब लगता है। एक बार बनाने के बाद ना आपका मन करेगा इसे बार-बार बनाकर खाएं। मूंग दाल सेहत के लिए वैसे ही बहुत अच्छी चीज़ है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। मीठा है लेकिन ये सेहत को नुकसान नहीं करेगा। तो आइए बनाते हैं इसे। इस barfi को बनाने के लिए मैंने एक कप मूंग का दाल रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था। रात भर नहीं तो कम से कम चार से पाँच घंटे आप ज़रूर भिगो कर रखें। अब इसे एक बार पहले तो पानी से साफ़ कर लें, उसके बाद एक ग्राइंडर में डालकर इसका हल्का दरदरा पेस्ट तैयार कर लें। पानी अगर पीसने में आपको दिक्कत होती है ना तो एक से दो चम्मच ही पानी का इस्तेमाल करें, ज़्यादा पानी का इस्तेमाल हमने नहीं करना है। अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आपको भूनने में ज़्यादा समय लगेगा और घी भी ज़्यादा इस्तेमाल होगा। तो हल्का दरदरा मैंने इसे पीस कर तैयार कर लिया है। अब एक पैन लें, इसे अगर आप नॉन स्टिकी पैन में बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा रहेगा। मैं तो यही कहूँगी कि आप इसे नॉन स्टिकी पैन में बनाएं। एल्युमिनियम या स्टील के कढ़ाई में बनाने से ये बहुत ज़्यादा चिपकेगा, जिससे कि आपको दिक्कत हो सकती है, समय भी ज़्यादा लगेगा। और नॉन स्टिकी पैन में आप इसे बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो वन फोर्थ कप मैंने इसमें घी डाल दिया है, देसी घी, और ये जो हमने पेस्ट तैयार किया है ना मूंग दाल का, उसे डाल दें। गैस का फ्लेम जो है वो आप कम ज़्यादा करते हुए इसे आप लगातार चला लें। देखिए जब आप स्टार्ट करेंगे ना इसे चलाना तो ये पैन से चिपकेगा, तो इसमें घबराइएगा नहीं कि ये पैन से चिपक रहा है और मैं बोल रही हूँ कि नॉन स्टिकी पैन में चिपकेगा नहीं, ऐसा नहीं है। स्टार्टिंग में जब आप इसे चलाना शुरू करेंगे तो ये पैन से चिपकेगा, लेकिन धीरे-धीरे जैसे जैसे ये भूनता रहेगा ना, ये पैन को छोड़ता रहेगा।
और बीच-बीच में क्या करना है ना, इसमें एक से दो चम्मच देसी घी आप डालते रहें, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। दो से तीन बार आप एक से दो चम्मच देसी घी इसमें डाल दें। इससे क्या है, एक तो इसमें हम बहुत ज़्यादा घी इस्तेमाल नहीं करेंगे और जितना ज़रूरत होगा ना हम उतना ही घी इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो बस अभी मैंने एक से डेढ़ चम्मच ही घी इसमें डाला है। इसको हम चला लेते हैं, लगातार चलाते रहना है। और गैस का फ्लेम जैसा कि मैंने बताया, आप कम ज़्यादा या हाई फ्लेम पर भी इसे रख के बना सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस फ्लेम पर कंफर्टेबल हैं। और पलटे की सहायता से इस तरीके से इसे मसलते रहें ताकि ये जब भून के तैयार हो ना तो एकदम दानेदार हो। जब ये दानेदार होगा तो उसका जो barfi बनकर तैयार होगा वो बहुत ही लाजवाब लगेगा। बीच-बीच में घी डालने से क्या है ना कि ये बहुत ही अच्छी तरीके से भूनता है। बस गैस का फ्लेम कम ज़्यादा करते रहें और इसको इसी तरीके से चलाते रहें। भूनने में इसे थोड़ा समय ज़रूर लगता है, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट आता है ना वो बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए भूनते भूनते करीब 10-12 मिनट हो चुका है। मैं अंदाज़ा से ही बता रही हूँ, आज मैंने समय नहीं देखा है कितनी देर से मैं भून रही हूँ, लेकिन जब इस तरीके से दिखने लगेगा ना तो इसमें एक से दो चम्मच देसी घी और डाल दें और एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। ये एकदम दानेदार हो गया है। ये इससे पता चलता है कि ये जो मूंग दाल है ना कितनी अच्छी तरीके से भून चुका है। जब इस तरीके से दिखने लगे तभी हम इसमें बाकी चीज़ें डालेंगे, यानी चीनी और दूध डालेंगे। तो जितना हमने मूंग दाल लिया था ना, किसी भी कप या कटोरी से आप मेजर कर सकते हैं। वैसे एक कप मैंने मूंग दाल लिया था और एक कप ही मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। और जिस कप से मूंग दाल हमने मेजर किया है ना, उसी कप से दो कप इसमें दूध डालेंगे। और दूध के साथ-साथ थोड़ा जो दूध के ऊपर की मलाई होती है ना, उसे भी डाल देंगे। उससे क्या है, इसका जो टेक्सचर है ना बिल्कुल मावे जैसा आ जाएगा और खाने में बेहद लाजवाब लगेगा। तो अभी मैंने पूरा दूध नहीं डाला है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। और इसी के साथ थोड़ा सा केसर मैंने दूध में भिगो कर रख लिया था, उसे डाल दें। केसर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दें। बस बाकी का दूध भी मैंने डाल दिया है। एक बार मैं आपको फिर से बताती हूँ, एक कप मूंग का दाल लिया था, एक कप चीनी लिया था और दो कप इसमें दूध लिया था। और दूध के साथ साथ थोड़ा सा दूध के ऊपर की मलाई डाल दिया है। अब क्या करना है ना, इसको चलाते समय एक पलटा और ले लें हाथ में और इस तरीके से इसे मसलते रहें। जो भी हल्की फुल्की गुठलियाँ हैं ना इसमें, जो लम्स बन गए हैं वो निकल जाएंगे। ये बहुत ही दानेदार बनकर तैयार हुआ है और एक बार इसमें हम और घी डालेंगे। इससे क्या है, इसका जो टेक्सचर है ना वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा।
तो थोड़ा सा घी और डाल देते हैं, एक से डेढ़ चम्मच, और इसे अच्छी तरीके से चला लेते हैं। अब गैस का फ्लेम जो है ना वो लगातार आप हाई पर रखें और इसे कम से कम तीन से चार मिनट लगातार आप चलाते रहें। जितना अच्छा से ये भुन जाएगा ना उतना ही अच्छा ये barfi बनकर तैयार होगा। देखिए लगातार इसे चलाते रहें। barfi जमाने के लिए मैंने पहले से ही एक ट्रे तैयार कर लिया है, उस पर हल्का सा घी लगा लिया है। बस अब इसे barfi वाले ट्रे में पलट देंगे और अच्छी तरीके से फैला देंगे। देखिए ये जो मूंग दाल की barfi है ना, ये इसे जो बनाने का तरीका है, जिस तरीके से मैंने बताया है, अगर आप उस तरीके से बनाते हैं ना तो एकदम Danedar ये barfi बनकर तैयार होगा। और इसे आप बनाकर हफ्ते दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। अच्छे से इसको फैलाने के बाद करीब एक से दो घंटे के लिए आप ऐसे ही छोड़ दें, ये अच्छे से सेट हो जाएगा। जब एक से दो घंटा हो जाए या सेट हो जाए तब इसे हम कट करेंगे। बड़ा या छोटा जैसा मर्जी आप इसे कट कर सकते हैं। यकीन मानिए इसे आप बनाइएगा ज़रूर, और बनाने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो comment करके बताइएगा भी ज़रूर कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे पर्सनली ये मिठाई जो है ना बहुत पसंद है। ऊपर से मूंग दाल है तो ये बहुत ही लाजवाब लगता है खाने में। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं।
घर पर बनी हुई मिठाई की तो बात ही कुछ और है। इसे आप किसी त्यौहार पर बनाएं या किसी आने वाले के लिए बनाएं, जब भी आप इसे खाएंगे ना आप इसके स्वाद के दीवाने हो जाएंगे। ये है चॉकलेट रोल। बड़ी सिंपल सी रेसिपी है लेकिन खाने में बेहद लाजवाब लगती है। तो आइए बनाते हैं इसे। इस मिठाई को बनाकर आप हफ्ते दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब मर्जी इसे एंजॉय कर सकते हैं। बाहर की महंगी मिठाई ख़रीदने से अच्छा है कि आप इसे घर पर बनाएं। तो आइए बनाते हैं इसे। तो इस चॉकलेट रोल की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप दूध और इसमें मैंने ले लिया है दो से तीन चम्मच दूध के ऊपर की मलाई। अगर मलाई नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ दूध से भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। अब इसमें दो चम्मच के करीब देसी घी डाल दें और हल्का सा मिक्स कर लें। देसी घी डालने से और मलाई डालने से क्या है ना, जो मिठाई बनकर तैयार होगा उसमें बड़ी अच्छी सी सॉफ्टनेस रहेगी, तो इसलिए इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल आप करें। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप मिल्क पाउडर। ये जो मिल्क पाउडर है मीठा है,
मेजरिंग कप ये 250 फिफ्टी एम एल का है तो उससे मैंने एक कप डाल दिया है। एक कप मिल्क पाउडर से पूरा एक कप आप मावा तैयार कर सकते हैं। गैस का फ्लेम धीमा रखें और इसे लगातार इस तरीके से चलाते रहें। तेज़ आंच करेंगे ना तो ये जो मिल्क पाउडर हमने डाला है उससे गुठलियाँ बन जाएंगी, जो कि मिक्स करने में आसानी नहीं रहेगी। तो बस लगातार इसे चलाते रहें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। जैसा कि मैंने बताया, ये जो मिल्क पाउडर है ना मीठा है, तो मैंने इसमें चीनी का इस्तेमाल बहुत कम किया है। तो ये डिपेंड करता है कि आपने कौन सा वाला मिल्क पाउडर इस्तेमाल किया है। अगर फीका है तो चीनी आप उसमें उसके हिसाब से डालें। अगर मीठा वाला मिल्क पाउडर है तो चीनी आप दो चम्मच से ज़्यादा ना डालें। तो बस जब इस तरीके की कंसिस्टेंसी दिखने लगे ना, तब क्या करेंगे, इसका जो हाफ पोर्शन है ना उसे हम अलग कर लेंगे। ये जो हमने अलग रखा है ना, इसको आप फ्रिज में रख दें ताकि ये बहुत ही अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। अब इसमें तीन चम्मच के करीब कोको पाउडर डाल रही हूँ। ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अगर ज़्यादा चॉकलेटी पसंद है तो तीन से चार चम्मच डाल दें। चूँकि ये कोको पाउडर फीका है तो मैं इसमें एक चम्मच चीनी डाल दी हूँ। बस इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करते समय अगर आपको लगता है कि ये ज़्यादा सूखा हो रहा है तो इसमें एक से दो चम्मच दूध डाल सकते हैं। इससे क्या है, इसमें एक अच्छी सी सॉफ्टनेस बनी रहेगी और ठंडा होने के बाद भी ना ये हार्ड नहीं होगा। तो बस एक से दो चम्मच ही दूध का इस्तेमाल करें और अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। बस अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद ना इसे एक बोल में निकाल लें और फ्रिज में रख दें करीब आधे से एक घंटे के लिए। उसके बाद क्या करना है ना, ऐसे प्लेटफॉर्म पर या किसी प्लेट में हल्का सा आप घी लगाएं इस तरीके से, और जो दोनों हमने मिक्सचर तैयार किया है ना उसको हम अच्छी तरीके से गोल कर लेंगे इस तरीके से। बस इस तरीके से आप लंबे साइज का करके एक साइड रख दें और बाकी का जो दूसरा वाला प्लेन मिक्सचर है ना, यानी मावा है, उसको भी हम सेम इसी तरीके से कर लेंगे। देखिए, डिज़ाइन देना पूरी तरीके से आपके ऊपर है। आप इसमें जितना अच्छा डिज़ाइन दे पाएंगे उतना ही ज़्यादा ये जो मिठाई है ना देखने में अच्छा लगेगा। देखिए, अगर इसको आप ज़्यादा देर तक फ्रिज में रखते हैं ना, मैंने सिर्फ आधे घंटे के लिए रखा तो ये थोड़ा सॉफ्ट है। अगर आप इसे ज़्यादा देर के लिए रख देते हैं, दो घंटे के लिए रख देते हैं, तो इसे आप बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर पाएंगे। जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, ये बहुत ज़्यादा अभी सॉफ्ट है। अगर इसको देर तक रख दें फ्रिज में तो आप इसे बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं।
बड़े हल्के हाथों से इसे आप रोल करें ताकि ये टूटे ना। अभी भी ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो मैं क्या करूँगी ना, इसको इस तरीके से रोल करने के बाद आधे घंटे के लिए और फ्रिज में रख दूँगी। उसके बाद इसे एक साइज़ का हम कट करेंगे। देखिए अभी भी ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है। आप चाहें तो छोटे-छोटे पेड़े भी इससे बना सकते हैं। तो बस बीच में से इस तरीके से कट कर लेते हैं और इसे क्या करेंगे, फ्रिज में रख देंगे करीब आधे से एक घंटे के लिए। बस इसे रख देते हैं। देखिए जब ये ठंडा हो जाए ना, यानी सेट हो जाए, तब इसे एक साइज़ का कट करें और सर्व करें। इसे बनाकर आप हफ्ते दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब मर्जी इसे एंजॉय कर सकते हैं। घर पर बनी हुई मिठाइयों की तो बात ही कुछ और है, किसी महंगी मिठाई से कम नहीं है और बाहर ख़रीदने जाएँ तो ये सब चीज़ें बहुत महंगी मिलती हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये सिंपल सी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.